हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एड मीरा जीएस क्लासेस में। दोस्तों पिछली वीडियो में मैंने आपको पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में मरुस्थलीकरण के कारणों से अवगत कराया था, किस तरह से पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में मरुस्थलीकरण हुआ, वो वीडियो आप लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप उस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि क्यों पूरे ऑस्ट्रेलिया में ऐसा पाया जाता है कि यहाँ पर असमान जनसंख्या घनत्व है। किसी क्षेत्र में तो बहुत अधिक जनसंख्या घनत्व मिलता है, वहीं किसी क्षेत्र में जनसंख्या घनत्व बहुत ही ज़्यादा कम है, यानी कि किसी क्षेत्र में बहुत ज़्यादा लोग रहते हैं, किसी क्षेत्र में बहुत कम लोग पाए जाते हैं। ये जो आपको पूरा एरिया दिख रहा है ना, यहाँ पर जनसंख्या घनत्व बहुत ही कम और वहीं यहाँ पर जनसंख्या घनत्व बहुत ही अधिक यहाँ पर देखने को मिलता है। तो क्या इसके रीजंस हैं, क्यों ऐसा ऑस्ट्रेलिया में जनसंख्या घनत्व का वितरण है, तो इसी को आज हम इस वीडियो में समझेंगे। तो दोस्तों एक ये आपके सामने देखिए, मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ, यहाँ पर पॉपुलेशन डेंसिटी यानी कि जनसंख्या घनत्व को यहाँ पर दिखाया गया है। अब यहाँ पर आप देखिए, ये जो आपको यहाँ पर पीक्स दिखाई दे रहे हैं ना ग्रीन कलर के, ये यहाँ पर जनसंख्या घनत्व को दिखा रहे हैं। यानी कि आप पूरे ऑस्ट्रेलिया में देखेंगे तो आपको ग्रीन कलर के छोटे-छोटे डॉट्स दिख रहे होंगे। तो ये यहाँ पर दिखा रहे हैं कि किस तरह से यहाँ पर जो मध्यवर्ती भाग है कितना कम यहाँ पर जनसंख्या घनत्व है। वहीं अगर आप इस क्षेत्र में देखें, जैसे कि आपको अगर मैं यहाँ सम, मैप पे समझाऊं तो ये क्षेत्र जो आपको दिख रहा है पूर्वी भाग और इधर दक्षिणी भाग में यहाँ पर जो प्रशांत महासागर से लगे हुए क्षेत्र हैं, ये प्रशांत महासागर है इस साइड में, इस साइड से जो लगे हुए क्षेत्र है यहाँ पर बहुत अधिक जनसंख्या घनत्व है, यानी कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा लोग निवास करते हैं दोस्तों। वहीं इसके अलावा ये जो आपको क्षेत्र दिख रहा है पर्थ का, ये आपका पश्चिमी भाग में पर्थ नाम का एक शहर है, यहाँ पर वहाँ पर भी आपको अच्छा जनसंख्या घनत्व देखने को मिलता है। इसके अलावा अगर आप उत्तरी भाग में देखें तो यहाँ डार्विन जो एक शहर है, यहाँ पर भी आपको जनसंख्या घनत्व देखने को मिलता है। तो ऐसा क्यों है कि ऑस्ट्रेलिया में असमान जनसंख्या घनत्व है? तो दोस्तों जैसा कि पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि पूरे ऑस्ट्रेलिया का अगर हम ज्योग्राफी देखें, देखिए यहाँ पर, तो ये पूरा जो क्षेत्र आपको दिख रहा है, ये वाला क्षेत्र, ये कहीं ना कहीं मरुभूमि के रूप में तब्दील हो चुका है। तो मरुभूमि में क्या होता है, हाई टेम्परेचर होता है, बहुत ज़्यादा तापमान होता है और इतने अधिक तापमान में यहाँ पर सर्वाइव करना मुश्किल होता है। इसके अलावा ना ही यहाँ पर बहुत अच्छी वनस्पति पैदा हो पाती है। आप जानते हैं कि रेगिस्तान में आपको कटीली झाड़ियों के अलावा बहुत ही रेयरली ही वनस्पतियों का प्राप्ति होती है, वरना वहाँ वनस्पति नहीं पाई जाती। वनस्पति कहाँ प्राप्त होगी? जहाँ वर्षा प्राप्त होगी, जहाँ नदियों का बेसिन होगा, यहाँ पर वर्षा प्राप्त होगी, वहाँ पर वनस्पतियाँ उत्पन्न होंगी। तो वही आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। पिछली वीडियो में मैंने आपको अच्छे से बताया था कि ऑस्ट्रेलिया के इस क्षेत्र में वर्षा बहुत अधिक होती है, ठीक है, लेकिन ये जो क्षेत्र है वो अर्ध शुष्क अवस्था में पाया जाता है। इसी कारण यहाँ पर मात्र तीन परसेंट लोग रहते हैं और बाकी ये जो क्षेत्र है यहाँ कुछ लोग निवास करते हैं। इसके अलावा जो मोस्ट ऑफ द पॉपुलेशन यहाँ पर रहती है। देखिए ये आपने यहाँ पर असमान जनसंख्या घनत्व को देख लिया। दोस्तों अगर ऑस्ट्रेलिया की टोटल पॉपुलेशन की बात करें तो 2.5 करोड़ पॉपुलेशन है यहाँ पर, यानी कि अगर भारत से इसकी तुलना करें तो इसकी जनसंख्या मात्र हमारे राजधानी दिल्ली की पॉपुलेशन के बराबर है, यानी कि जितनी हमारी राजधानी दिल्ली की जनसंख्या है उतना यहाँ पर पूरे ऑस्ट्रेलिया की जनसंख्या है। और ये जो जनसंख्या है इसके निवास स्थान कहाँ पर है दोस्तों? पूर्वी भाग में। और पूर्वी भाग में निवास स्थान होने का देखिए यहाँ पर आपको प्रमाण मैं दिखाता हूँ ऐसा क्यों है। तो दोस्तों देखिए इस मैप से आप समझने का प्रयास कीजिए। यहाँ पर जो ग्रीन पोर्शन आपको दिख रहा है ये प्रदर्शित कर रहा है कि इस क्षेत्र में वनस्पति पाई जाती है, यानी इस क्षेत्र में वनस्पति की प्राप्ति हो रही है आपको यहाँ, यानी कि यहाँ पर वर्षा होगी और जब वर्षा होगी तो मिट्टी यहाँ की उपजाऊ होगी और जब मिट्टी उपजाऊ होगी तो यहाँ पर वनस्पतियाँ पैदा होंगी, यहाँ पर ग्रीनरी होगी और यहाँ पर लोग निवास करेंगे। लोग कहाँ पर निवास करना चाहेंगे? आप ही मान लीजिए ऐसे क्षेत्र में निवास करना चाहेंगे ना जहाँ जल की उपलब्धता हो, ना जहाँ का आपको खाद्यान्नों की उपलब्धता हो पाए, तो आप ऐसे क्षेत्र में निवास करना नहीं चाहेंगे। यही कारण है कि ऑस्ट्रेलिया के लोग मजबूर हैं पूर्वी तट पर रहने के लिए। तो ये इसका एक पर्यावरणीय कारण हुआ। इसके अलावा आप यहाँ पर मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट देखिए फैक्ट दिखाना चाहता हूँ। ये जो आपको क्षेत्र दिख रहा है यहाँ पर अन्ना क्रीक नाम से क्षेत्र है, इसका क्षेत्रफल आपको नीचे दिख रहा होगा। इसके नीचे एक शहर है देखिए एडिलेड, ये यहाँ पर बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन का क्षेत्र है, यानी कि इस क्षेत्र का जनसंख्या घनत्व बहुत अधिक है, आपने इस मैप में देखा देखिए। वहीं इसके ऊपर ये जो क्षेत्र है यहाँ पर आपको केवल और केवल मवेशी पालन मिलता है, यानी कि इस क्षेत्र में केवल और केवल मवेशी पालन किया जाता है। एक प्राइवेट कंपनी के द्वारा यहाँ पर मवेशी पालन किया जाता है और पूरे विश्व की सबसे बड़ी मवेशी पालन कंपनी वो वहाँ पर काम करती है। तो ये बहुत ही असमान वितरण है दोस्तों। इसके अलावा ये यहाँ पर ये जो क्षेत्र आप देख पा रहे होंगे मैप पे आपके पूर्वी भाग में ही यहाँ पर ये जो ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है इसके पश्चिमी तरफ यहाँ पर मरे और डार्लिंग रिवर बेसिन है और इस क्षेत्र में दोस्तों आगे जाकर यहाँ पर एक आयर लेक मिलती है, क्योंकि ये जो मरे डार्लिंग बेसिन में जाके आगे ये दोनों रिवर। और दोस्तों जो आयर लेक के आसपास का क्षेत्र है ना वो बहुत उपजाऊ हो चुका है, क्योंकि वहाँ पर जल की प्रचुरता मिलती है, इस कारण से वह क्षेत्र उपजाऊ हो गया है। और दोस्तों ये ऑस्ट्रेलिया का छः परसेंट भाग कृषि योग्य है और खाद्यान्न उत्पादन करता है, यानी कि 2.5 करोड़ लोगों की जो खाद्यान्न की आवश्यकता है वो ये 6 परसेंट क्षेत्र करता है। तो कितना असमान यहाँ पर वितरण है ये आप समझ पा रहे होंगे। अब इसी कारण से दोस्तों अगर आप यहाँ पर एक नज़र डालें तो सिटीज़ की मैं बात करूँ तो देखिए इस क्षेत्र में आपको सिटीज़ कितनी कम मिल रही होंगी यहाँ पर, लेकिन इस क्षेत्र में आप देखिए मेन जो सिटीज़ है यहाँ पर देखिए ब्रिस्बेन, इसके अलावा सिडनी, कैनबेरा यहाँ की जो राजधानी है, इसके अलावा मेलबोर्न, एडिलेड और पर्थ, इसके अलावा डार्विन, ये कुछ यहाँ के महत्वपूर्ण शहर है और यहीं पे पॉपुलेशन यहाँ निवास करती है। अब ये हो गया एक पक्ष, पर्यावरणीय पक्ष। अब इसके बाद आप समझ लेते हैं यहाँ पर। इसके अलावा दोस्तों आप इस मैप के द्वारा समझने का प्रयास कीजिए, ये जो आपको मैप दिख रहा है दोस्तों, पॉपुलेशन वहाँ भी निवास करती है जहाँ से ट्रेड हो। अब जो ऑस्ट्रेलिया है वो एक द्वीपीय महाद्वीप है, यानी कि एक द्वीप के रूप में है। तो इस द्वीप के रूप में जो महाद्वीप है, इससे अगर ट्रेड किया जाएगा तो वो किसके द्वारा किया जाएगा? पोर्ट्स के द्वारा। और जो महत्वपूर्ण पोर्ट्स हैं वो आपको यहाँ पूर्वी भाग में मिलेंगे, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर दक्षिणी भाग में भी पोर्ट आपको दिख रहे होंगे, पोर्ट विक्टोरिया, ठीक है, और पोर्ट ऑस्ट्रेलिया, ये सब आपको पोर्ट्स दिख रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पर्थ के आसपास आपको दो पोर्ट्स दिख रहे हैं, दो तीन पोर्ट्स जो यहाँ पर है। इसके अलावा ये हिस्सा, तो जो हिस्से पर यहाँ पर वो पोर्ट बनाए गए, यानी कि बंदरगाह बनाए गए, जिनसे व्यापार होगा, जिन पे जहाज आएंगे, जहाँ से ट्रेड होगा, वहाँ पर लोग रहना पसंद करेंगे क्योंकि वो क्षेत्र विकसित होंगे, वहाँ पर ज़रूरत की सारी चीज़ें उपलब्ध हो पाएंगी। तो ये आपको यहाँ पर रीजन देखने को मिलता है। और दोस्तों ये जो यहाँ का जनसंख्या घनत्व के कारण ही यहाँ पर आप देखिए, अगर मैं आपको एक रोड मैप आपके यहाँ का दिखाऊं, मैंने एक रोड मैप आपके लिए रखा था, देखिए ये आपको जो यहाँ का रोड मैप देखिए, यहाँ पर कितने घने आपको रोड का जाल दिख रहा है, यानी कि परिवहन के यहाँ पर कितने ज़्यादा यहाँ पर सड़कें निर्माण की गई। वहीं इसके अलावा आप यहाँ पर देखिए, एक ये सिंगल सड़क ये गई और यहाँ से ये कनेक्ट होती उत्तरी भाग तक गई। तो ये आपको दिखाता है कि अगर लोग यहाँ रहते होते तो यहाँ पर सड़कों का निर्माण ज़्यादा होता। इसके अलावा यहाँ पर देखिए पर्थ के आसपास कितने सड़कों का निर्माण किया गया। तो दोस्तों इस तरह से हमने समझा कि ऐसे वो कौन से कारण हैं जिसमें ऑस्ट्रेलिया में पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत ज़्यादा असमान है। दोस्तों अगर पूरे ऑस्ट्रेलिया के हम पॉपुलेशन डेंसिटी यानी जनसंख्या घनत्व की बात करें तो थ्री जून 2020 तक ये था 3.3 परसेंट प्रति वर्ग किलोमीटर, यानी कि 3.3 प्रति व्यक्ति वर्ग किलोमीटर के रूप में यहाँ पर जनसंख्या घनत्व हमें देखने को मिलता था। वहीं इसके क्षेत्रफल की मैं बात करूँ तो इसका क्षेत्रफल भारत से लगभग दो गुना है, यानी कि अगर ऑस्ट्रेलिया के हम क्षेत्रफल की बात करें तो ये भारत का दो गुना है। कितना क्षेत्रफल है इसका? तो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है सतहत्तर लाख इकतालीस हज़ार दो सौ बीस वर्ग किलोमीटर। वहीं भारत का बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। तो आपको यहाँ पर लगभग डबल यहाँ पर भारत से क्षेत्रफल देखने को मिलता है। तो दोस्तों इस तरह आपने समझा कि क्यों ऐसे वो कौन से कारण है जिस कारण से ऑस्ट्रेलिया के लगभग 90 परसेंट लोग पूर्वी और दक्षिणी भाग में रहते हैं, इसके अलावा कुछ यहाँ पर रहते हैं, मध्यवर्ती भाग में क्यों नहीं रह पाते। अगर आपके मन में अभी भी कोई डाउट रह गया हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बाकी यहाँ पर मरुभूमिकरण के क्या कारण थे इसके लिए आपको पिछला वीडियो देखना पड़ेगा, उसके लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।